मुस्लिम तलाकशुदा महिलाएं अपने पति से गुजारा भत्ता मांग सकती हैं। 10 जुलाई को supreme court ने इस पर अहम फैसला सुनाया है। कोर्ट ने कहा कि दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 125 के तहत मुस्लिम महिलाएं भी भरण पोषण के लिए याचिका दायर कर सकती हैं। जस्टिस बीवी नागरत्ना और ऑगस्टीन जॉर्ज मसीह की बेंच ने इस मामले की सुनवाई की। लाइव लॉ की एक रिपोर्ट के मुताबिक एक शख्स को सीआरपीसी की धारा 125 के तहत अपनी तलाकशुदा पत्नी को गुजारा भत्ता देने का निर्देश दिया गया था। व्यक्ति ने कोर्ट के इस फैसले को चुनौती देते हुए याचिका दायर की थी। supreme court ने कहा कि मुस्लिम महिला अधिनियम 1986 तलाक पर अधिकारों का संरक्षण किसी धर्मनिरपेक्ष कानून पर हावी नहीं होगा। पति की याचिका खारिज न्यायमूर्ति नागरत्ना और मसीह ने अलग-अलग लेकिन सहमति वाले फैसले सुनाए। न्यायमूर्ति नागरत्ना ने कहा कि हम इस निष्कर्ष के साथ आपराधिक अपील को खारिज कर रहे हैं कि सीआरपीसी की धारा 125 सभी महिलाओं पर लागू होगी, न कि केवल विवाहित महिलाओं पर। बेंच ने स्पष्ट किया कि यदि सीआरपीसी की धारा 125 के तहत याचिका लंबित रहने के दौरान कोई मुस्लिम महिला तलाकशुदा है तो वो मुस्लिम महिला अधिनियम 2019 का भी सहारा ले सकती है। बेंच ने कहा कि 2019 अधिनियम के तहत किया गया उपाय सीआरपीसी की धारा 125 के तहत किए गए उपाय के अतिरिक्त है। अब हम आपको बताते हैं कि आखिर पूरा मामला क्या था। तेलंगाना हाईकोर्ट ने अब्दुल समद नाम के एक व्यक्ति को निर्देश दिया था कि वो अपनी तलाकशुदा पत्नी को गुजारा भत्ता दे। शख्स ने supreme court में इस आदेश को चुनौती दी। शख्स ने कोर्ट में कहा कि तलाकशुदा महिला सीआरपीसी की धारा 125 के तहत याचिका दायर नहीं कर सकती। उनके वकील ने कहा कि मुस्लिम महिला भी मुस्लिम महिला अधिनियम 1986 के प्रावधानों के तहत ही याचिका दायर कर सकती है। धारा 125 में पत्नी, संतान और माता-पिता के भरण पोषण को लेकर विस्तार से जानकारी दी गई है। तो इस याचिका पर supreme court ने यह फैसला सुनाया है। क्या supreme court के इस फैसले से आप सहमत हैं? आपकी राय आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर Share करें। वीडियो पसंद आया हो तो इसे भी लाइक करें और Share करें और जिन भी मुस्लिम महिलाओं को आप जानते हैं उन तक ये सूचना ज़रूर पहुंचाएं इस वीडियो के ज़रिए, तो उन्हें भी ये वीडियो ज़रूर Share करें। और वीडियो पसंद आया हो और आपको इसी तरीके की हर खबर चाहिए हो बड़ी छोटी देश, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश की, तो आप Khabar Bebak को ज़रूर सब्सक्राइब करें।